नमस्कार सर, स्वागत है आपका कश्मीर समाचार में धन्यवाद जब कश्मीर से धारा 370 हटाए जाने के बाद यहाँ पहली बार चुनाव होने जा रहे हैं जिला विकास परिशद यानि DDC एलेक्शन पहली बार कैसे देख रही है भाजपा इन चुनाव को क्या उमीद रखती हैंसे मैं साथ लगते पहाडी राजे हिमाचल परदेश से चौती बार सांसद बना और वर्शों से लगातार देख रहाँ कि हमारे पंचायतों के चुनाव बीडीसी के चुनाव जिला परिशत के चुनाव होते हैं त्रीटियर सिस्टम वहाँ पर था जम्मू कश्मीर में नहीं कारण इसका कारण ये था कि यहां का जो नेतरतव है वो नहीं चाहता था कि कोई युआ नितरतव उभर कर आए ये अबदुल्ला परिवार मुफ्ती परिवार कॉंगरेस के लोग ये केवल तीन चार लोग ही सदा सत्ता में रहे सिस्टम को लूटते रहे और युआ प्रतिबाशाली युआउं को आगे नहीं आने दिया अगर वो डीडी सी के सदस्य बन जाते तो अगली बार विधायक भी बनते वो नहीं चाहते थे वो ही रखे जो लूटने में माहिर थे और ये सिस्टम चलता रहा मैं दिल से इतना खुश हूँ कि जम्मु कश्मीर के निया नेतरतव उपर कर आएगा अच्छे प्रतिनी दी उपर कराएंगे और सत्ता की चाबी अब जम्मु कश्मीर के लोगों के हाथ में होगी विकास वो करवाएंगे ना कि कोई और करवाएगा सर जब पिछली बार जम्मु कश्मीर से 25 मले चुने गए कुछ को छोड़कर लगबग सभी पे लोगों को काफी रोश है वो लोगों की उमीदों पर खरे नहीं उत्रे तो भाजपा कैसे लोगों को फिर से विश्वास दिलाती है कि हम पर भरोसा करें देखे जब उनके चुनाव आए तब जनता सोच सकती है उनका आंकलन कर सकती है लेकिन इस चुनाव में एक बात समझनी बहुत अवश्यक है कि ये चुनावों के माध्यम से जो आपके प्रतिनी चुन कर आएंगे अधिक्तर विकास कारे इनके माध्यम से होंगे जब तक अगली विजान सबानी चुन कर आती इसलिए लोगों के पास अफसर है कि ऐसे अच्छे लोगों को चुनो जो कि पीछे के रुके हुए कामों को करवा सके और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ भारती अंता पार्टी ने बहुत अच्छे उमीदवार दिये हैं और जो जनता की सेवा करने के लिए पूरी तरह से तयार है सर जम्मू में लोकल लीडर्स हमेशा से चाइना पाकिस्तान यही राजनीती करते आए लेकिन अब जनता चाहती है कि इससे उठकर विकास की राजनीती की जाए क्या आप लोगों को आप से क्या आशा रखेंगी किस तरह का विकास आने वले दिनों में जम्मू कुश्मीर में होगा मैं धन्यवादी हूँ आपने सवाल पूछा क्योंकि आप युवा है और एक युवा की आवाज जो है आपने वो उठाई और मैं भी वाओं को कहना चाहता हूँ कि आपके लिए आई आई टी, आई आई एम, पांच मेडिकल कॉलेज और डेंटल कॉलेज 23 केंद्रिय विद्यालिय, एम्स जैसा अस्पताल ये भारती अंता पार्टी ने शुरुआत की यहां पर फोरलेन हाईवे, जो 30-30 साल पुराने कहते थे बनाएंगे, बने नहीं थे, हमने बनाना भी शुरू कर दिया पुल भी बनने शुरू होगे, रेलवे लाइने बनने शुरू होगे एक्सप्रेस वे बनने शुरू होगे एमस हस्पताल दिल्ली जाते थे लोग इलाज करवाने, एमस हस्पताल यहां पर ले आए, सिरी नगर में ले आए, सेंटर इन्वरस्ट्री जम्मू और सिरी नगर में दो कैंपिस ले आए, कहां थे, यह भाजपा ने परदेश के इवाओं के लिए किया है, जम्मू किश्मीर के इवाओ, अपनी प्रतिवा को और निखार सकें, पढ़ लिक कर उन्चाईयों पर पहुंच सकें, इसके लिए हमने चुरुवात की है, और इनी इवाओं के लिए अपने ही राज्ये में 70,000 नौक्रिया सरकारी क्शेतर में हम लोग देने वाले हैं, 18,000 नौक्रियों पर पक्रिया शुरू हो गई है सरकारी, 25,000 का बैच इसके बाद आने वाला है, और तीसरे चलन में कुल मिलाकर 70,000 नौक्रिया पूरी हो जाएंगे जब 5 अगस 2019 को जमुकुश्मीर से 370 हटाया गया, तो सबसे ज़ादा जशन जमु में मनाया गया, जमु के लोगों में काफी खुशी थी, तब ये कहा गया एक देश में एक विधान, एक प्रधान और एक निशान, बाकी सब तो एक हो गया लेकिन एक इंटरनेट अभी त जब ये विश्यात उनको कहा, तो सुप्रीम कोट ने कहा कि ये निरनेट, टेकनिकल लोगों को और सेक्यूर्टी एजनसी को तैक करना चाहिए कि किस क्षेतर में कब कितना कितना नेट खोलना है, जहां तक ऑप्टिकल फाइबर है, वाइफाई है, ये सुविधाय सब नहीं है, वो भी वाइफाई का इस्तमाल कर सकते हैं, मुझे रखता है, ओन दो मूफ, नेट चलना और स्टेशन होने में बहुत अंतर है, और ये मेरे और आपसे ज़्यादा सेक्यूर्टी एजनसी इसका उतर दे सकती हैं, जिनने सुप्रिंग कोट में भी बात कही, और व जहां Digital India बनाने के लिए हमने पूरे देश भर की पंचायतों को Optical Fiber से जोडने का काम शुरू किया है, डेड़ लाग से जाधा पंचायतों को हमने Optical Fiber से जोडा है, इस साल हम Optical Fiber से देश भर की पंचायतों को जोड़कर पूरा कर देंगे, ये इसी दिशा में सपना है कि E-Education की बात हो, E-Health Care की बात हो, E-Governance की बात हो, मोदी जी तो वैसे ही टेकनोलोजी में विश्वास रखने वाले हैं, तो हमारी सरकार तो सदा चाहेगी कि जतनी जल्द से जल्द हो, मेरे युवासातियों को और प्रदेश की जनता को भी, ये हो, इस मांग में तो मैं भ हलात सामानिय हैं, लेकिन जब 4G की बात करो, तो कहते हैं कि अभी security problem है यहाँ पे, तो हलात सामानिय हुए हैं या नहीं हुए हैं, नहीं देखिए, बहुत फरक पड़ा है, प्रशाशन की बात करें, तो बहुत अंतर है, अगर आप कहें कि पत्राव की घटनाय रुग गई बिल्कुल रुगी, फरक पड़ा है, आप कहें क्या आतंक की घुस्पेट बंद होगी, नहीं, आतंक की घुस्पेट हुई, लेकिन 230 आतंक वादियों को पिछले एक साल में मार भी गिराया है, तो उसके दो पहलू है, यह प्रोसेस चालू है, लोगों की भागेदारी बढ सर्वान किया जा रहा है, सर बेशक के इंदर में मोदी जी काफी अच्छा काम कर रहे हैं, लोग काफी खुश है, लेकिन जम्मो में लोकल लीडर्स कब तक सिर्फ मोदी जी के नाम पर ही वोट मांगते रहेंगी, तेके जो पार्टी का नहिता है, सरव मानने हैं, इतने लो आपदा में भी अफसर ढूंडने का काम किया, आपदा में भी आत्मनिरवर भारत बनाने की सोच रखी, आपदा के समय जो हमने देखा कि हम एक भी पीपी किट हिंदोस्तान में नहीं बनाते हैं, जो मास्क आपने पैना ये भी हाँ पर नहीं होता था, लेकिन अब हिंदोस्त में लोग अपने पाउंपर खड़े हो रहे हैं असी क्रोड लोगों को आठ महीने तक मुफ्त में अनाज देने का काम मोदी सरकार ने किया साड़े बीस क्रोड महिलाओं के खाते में हमने 31,000 क्रोड प्या डाला उनकी मदद की साथ क्रोड बेहनों को पहले गर सोई गैस का सिलंडर दिया तो बात में तीन महीने आपता के समय मुफ्त में सिलंडर भरवाने का काम किया दस क्रोड पके मकान दिये तो दस क्रोड शोचाल ले दिये तो दो क्रोड पके मकान दिये ये सारी बात अगर मैं गिनाने लगूंगा और PM किसान में भी किसानों को 6000 प्या साल करूंगे खाते में जमा कराएं मोदी जी ने कराएं हर वर्ग के लिए कुछ ना कुछ करने का प्रयास किया है तो उसका impact तो नीचे होगा अगर आप मुझे कहें जम्मू किश्मीर के चुनाब में मैं मोदी सरकार की बात न करूं तो क्या आप ये कहना चाती है कि मोदी जी ने जम्मू के लिए नहीं किया क्या मैं ये ना कहूं कि मोदी जी ने एम्स का जम्मू और स्रीनगर को दिया क्या मैं ये ना कहूं कि सेंटर इंवर्स्ट्री मोदी ने जम्मू और कश्मीर को दिया क्या मैं ये ना कहूं कि IIT I.A.M. मोदी जी ने जम्मू कश्मीर को दिया मैं आपकी हर बात का जवाब दे रहा हूँ इसलिए मैं कहना चाहता हूँ हो सकता है कुछ प्रजेक्ट में विलंब हुआ हूँ उसके कई कारण हो सकते हैं लेकिन एक बात का विश्वास तो मैं अपने जम्मु कश्मीर के भाई ये बैनों को दिलाना चाहता हूँ कि आर्टिफिशल लेक हो या कोई और ऐसा प्रजेक्ट हो जो जम्मु कश्मीर के हित में है उसको हमलो करके देंगे ये चुने हुए प्रतिनिती जब आएंगे डेडिसी के चुनकर बनाने का काम करेंगे जम्मु कश्मीर में पहले 370 फिर लॉकडाउन सबसे जादा मंदी का दोर बिजनसमैन को देखना पड़ा जम्मु कश्मीर में अवना थियात्रा जिससे काफी पैसा आता था दो साल से वो भी नहीं हो पाई डारेक्ट कट्रा ट्रेन जाने से भी यहां की बिजनसमैन को काफी मंदी के दोर से गुजरना पड़ा उनके लिए क्या करेंगे जान है तो जहान है जान भचानी जिरूरी थी 130 क्रोड हिंदोस्तानियों में करोना का प्रभाव ना हो कम हो यह प्राथमिक्ता थी और दुनिया भर के इंडेक्स ने बताया है कि किस तरह से मोदी जी के उठाएगे कदमों से भारत को लाब मिला लाब कितना मिला कि आज दुनिया भर में फेटलिटी रेट सबसे कम भारत का है उन देशों में हम लोग यहां में मिलती दर कम होई और यह लोग डॉन जो शुरू में कि उसका लाब मिला और जो आप विपारीवर के बात करते हो उनको छे महिने तक मूल धन और किष्टें ब्याज की वापिस ना करनी पड़ें इसके लिए भी हम लाए यानि कि प्रिंसिपल इंटरस्ट की किष्टें जो थी वो भी हमने उनको उसमें रहा दी उसके बाद तीन लाग क्रोड रप्या हमने माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइस को दिया बैंकों की माध्यम से किसी की जमीन घर गिर भी नहीं रखा उनको पैसा दिया ताकि उनके काम धंदे चल सके फिर इकुटी इंफ्यूजन करने के लिए लग लग योजनाई लेकर आए बैंकों से भी मदद की वेपार को आगे बढ़ाने के लिए भी किया और मैं एक बात आपके चैनल पर जरूर कह दू सेप्टेंबर महिने में 2019 में 91,000 क्रोड पर जी एस्टी की कुलेक्शन थी इस साल बढ़कर 95,000 क्रोड होगी अक्टूबर 2019 में 95,400 क्रोड पर जी एस्टी कुलेक्शन थी इस साल बढ़कर 1,5,000 क्रोड से जादा होगी ये अपने आप में दिखाता है कि विपार वापिस पटरी परा रहा है और जो नए आंकड़े भी आए हैं जो लोग कहते थे माइनिस 25 पर्षन ग्रोथ होगी उनके आंकड़े भी कल्थ हुए अर्थ व्यस्ता तेजी के साथ वापिस सुधार कर रही है और हमने जान भी बचाई और जहान को बचाने का काम भी किया है शुक्रिया से बहुत बहुत धन्यों